आपने ये आर्टिकल या वीडियो कहीं पे देखा जरूर होगा, मतलब इस तरीके की जानकारी आपके पास पहुंची जरूर होगी पिछले कुछ दिनों में कि पिछले एक साल में स्मॉल कैप जो mutual funds है, 87% small cap mutual funds अपने इंडेक्स को Beat ही नहीं कर पाए, 86% मिड कैप फंड अपने इंडेक्स को Beat नहीं कर पाए। मतलब बहुत बेकार इन्होंने परफॉर्म किया है, इंडेक्स को नहीं Beat कर पा रहे हैं। लेकिन लार्ज कैप में 41% ही फंड ऐसे हैं जो इंडेक्स को Beat नहीं कर पाए, मतलब लार्ज कैप बहुत बढ़िया हो गया। और फ्लेक्सी कैप में 64% है जो कि अपने इंडेक्स को Beat नहीं कर पाए। तो यहाँ पे ओके ओके सी चीज़ें हैं। तो ये चीज़ मतलब ऐसा आर्टिकल या आपने वीडियो कहीं पे जरूर देखा होगा मीडिया में, सोशल मीडिया में कि small cap mid cap funds तो Beat ही नहीं कर पा रहे हैं इंडेक्स को, ठीक है। तो यहाँ पे दो पॉइंटर्स मैं इसके बारे में बता रहा हूँ, एकदम दिमाग खुल जाएगा ये चीज़ें सुन के देख के कि कितना मैनिपुलेट किया जाता है यहाँ पे फैक्ट्स को और चीज़ों को। इससे पहले मैं आपको एक बढ़िया से प्लेटफॉर्म के बारे में बताना चाहता हूं जो कि फ्री में Mutual Fund कोर्स ऑफर कर रही है। जीरो टू एडवांस सब कुछ इसमें सिखाया जाता है हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए, बिल्कुल फ्री, एकदम जीरो रुपी। ई लर्न मार्केट्स आज के हमारे वीडियो के पार्टनर भी हैं। आप लोगों के लिए जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उनके लिए वो उनका जो Mutual Fund Hua Aasaan कोर्स है उसको उन्होंने फ्री किया हुआ है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में भी पिन किया हुआ है लिंक, वहाँ पे उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आप ई लर्न मार्केट्स के वेबसाइट पे चले जाएंगे, सीधा Mutual Fund वाले कोर्स पे चले जाएंगे। यहाँ पे आप डिटेल में देख सकते हैं कि इस कोर्स के अंदर में आपको क्या-क्या जानकारी मिलेगी। और ये कोर्स जो है आप सारे सब्सक्राइबर्स के लिए मेरे 100% फ्री है, एक रुपया भी नहीं देना है। यहाँ पे आपको बस जो ट्रिपल नाइन प्राइसिंग दिख रही है उसके बगल में इनरोल दिख रहा है, इनरोल करना है। इनरोल पर क्लिक करते ही आपको अपने गूगल अकाउंट से यहाँ पे साइन इन करना होगा। साइन इन करने के बाद आप पेमेंट पेज पे चले जाओगे। पेमेंट पेज पे आपको कूपन कोड डालना है S I P one zero zero, S I P hundred code डालना है और जो ट्रिपल नाइन का पेमेंट आपको दिख रहा था वो ज़ीरो रुपीज़ का पेमेंट हो जाएगा और वहाँ पे आपको ओके कर देना है। हो गया सब कुछ, इसके इतना आसान है, इसके अलावा कुछ नहीं करना। आपकी लर्निंग यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी। और इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद आप एक सिंपल सा ऑनलाइन एग्जाम दे सकते हो। एग्जाम देने के बाद आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। उस सर्टिफिकेट को आप चाहो तो अपने सीवी में भी ऐड कर सकते हो। इससे रिलेटेड कोई आपको परेशानी, प्रॉब्लम या कोई क्वेश्चन वगैरह है तो आप सपोर्ट टीम को मेल या कॉल करके भी पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल्स है यहाँ पे। इसके अलावा स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कई सारे तरीके की कोर्सेज, कई सारे तरीके की सर्टिफिकेशन आपको इनके वेबसाइट पे मिल जाएगी।
जो कि ये प्रोवाइड कराते हैं। सेबी रजिस्टर्ड एंटिटी है तो वहाँ से स्कैम वगैरह की भी कोई प्रॉब्लम परेशानी नहीं है। काफ़ी पुराने टाइम से ये लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो क्योंकि यहाँ पे फ्री में हमारे जो सब्सक्राइबर हैं उनको कोर्स मिल रहा है, एक रुपया भी नहीं देना पड़ रहा, तो अगर आप नहीं भी चाहते फिर भी एक बार देख लेने में, सीख लेने, समझ लेने में यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि नॉलेज जहाँ से भी मिल जाए गेन करना चाहिए। और हमें अगर पे नहीं करना पड़ रहा है उस नॉलेज के लिए तब तो डेफिनेटली हमें एक बार ट्राई जरूर करना चाहिए। और Mutual Fund ऐसी चीज़ है, हर किसी को थोड़ी ना थोड़ी जानकारी Mutual Fund के बारे में होनी चाहिए ताकि वो खुद से इन्वेस्टमेंट कर सके और बैंक डिस्ट्रीब्यूटर एजेंट के चक्कर में फंस के अपना एक से दो परसेंट जो रिटर्न ज़्यादा बन सकता है उसका नुकसान ना करे। तो डेफिनेटली आप सब लोग जाओ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से साइन इन करो, S I P hundred code use करो, फ्री में Mutual Fund के बारे में ए टू जेड कौन से Mutual Fund में इन्वेस्ट करना है से लेके क्या आपका टैक्स बनेगा तक सारा कुछ यहाँ पे सीख लो। अब मैंने ये मान लिया कि Small Cap funds ने एंड मिड कैप फंड्स ने अंडर परफॉर्मेंस दिखाई है इंडेक्स के अगेंस्ट में, और लार्ज कैप में सिर्फ 41% ही अंडर परफॉर्मेंस है एंड फ्लेक्सी कैप में 65% अंडर परफॉर्मेंस है। बट एक बार आप नंबर के टर्म्स में भी तो इन चीज़ों को देखो, Small Cap funds का कैटेगरी एवरेज जो रिटर्न रहा है पिछले एक साल में वो रहा है 52% का, मिड कैप फंड्स का भी 52% रहा है और फ्लेक्सी कैप और लार्ज कैप फंड का 35% के आसपास रहा है। तो 35% रिटर्न दे के वो अंडर परफॉर्म नहीं की है और किसी ने 52% रिटर्न दिया है फिर भी इंडेक्स के अगेंस्ट में वो अंडर परफॉर्म किया है, तो लार्ज कैप से तो बेहतर ही परफॉर्मेंस मिड कैप और स्मॉल कैप की हुई ना, उसने अपने इंडेक्स को अंडर परफॉर्म किया है फिर भी। पहली चीज तो ये है। तो ये कह के, ये कहना कि लार्ज कैप बढ़िया है, 41% ही अंडर परफॉर्म की है और स्मॉल कैप मिड कैप में 86 87% अंडर परफॉर्मेंस है पिछले एक सालों में, तो थोड़ा सा ये डेटा अच्छी तरीके से कन्वे नहीं हो रहा, थोड़ा सा मिसलीडिंग टाइप की ये चीज़ हो जाती है। पूरी तरीके से बताना जरूरी है कि आंख बंद करके सारे स्मॉल कैप या मिड कैप फंड्स में इन्वेस्ट किया होता फिर भी 50-52% का रिटर्न इन्वेस्टर को मिल जाता, और आंख बंद करके सारे लार्ज कैप में इन्वेस्ट किया हो तो 35% का रिटर्न मिलता। सबसे पहले तो ये चीज क्लियर करनी है। और दूसरा, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि जब भी आप कोई भी डेटा देखते हो किसी भी स्कीम Mutual Fund के बारे में, आपको लॉन्ग टर्म का देखना है। अच्छा, लॉन्ग टर्म डेटा इस बारे में क्या कहता है, आइए हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे फ्लेक्सी कैप से ही। तो फ्लेक्सी कैप स्कीम को अगर हम देखते हैं तो 64% अंडर परफॉर्मेंस एक साल में है, तीन साल में 60% अंडर परफॉर्मेंस है, पांच साल में 5 इयर्स में 68% की अंडर परफॉर्मेंस है एंड 10 इयर्स में 31% की अंडर परफॉर्मेंस है। तो पिछले 10 सालों से जितने फ्लेक्सी कैप स्कीम्स है उनमें से सिर्फ 31% स्कीम ऐसी है जिन्होंने इंडेक्स को Beat नहीं किया है। तो 70% के आसपास स्कीम पिछले 10 इयर्स में इंडेक्स को आराम से Beat कर रही है। तो अच्छी कैटेगरी हुई।
हुई, क्योंकि लॉन्ग टर्म में बढ़िया कर रही, एक साल दो साल तीन साल में ऊपर नीचे कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इक्विटी मार्केट है। यहाँ पे शॉर्ट टर्म में मार्केट पता है हमें इमोशन पे चलता है, लॉन्ग टर्म में ग्रोथ पे चलता है और स्ट्रेटजी पे चलता है। शॉर्ट टर्म में तो इमोशन पे चलता है, शॉर्ट टर्म में तो थोड़ा कोई लकी भी हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में दस सालों में कोई लगातार लकी नहीं होता, वहां पे अच्छी स्ट्रेटजी चाहिए। लार्ज कैप की अगर बात करते हैं, एक साल में वन ईयर में 41 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है, थ्री ईयर में 65 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है, फाइव ईयर में 73 परसेंट ऑफ द फंड्स ने अंडर परफॉर्मेंस की है, 73 परसेंट, एंड टेन ईयर्स में ऑलमोस्ट 60 परसेंट लार्ज कैप जो फंड्स है वो अंडर परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं इंडेक्स के अगेंस्ट में। क्लियर है? Then mid cap funds की बात आती है तो मिड कैप फंड्स के अंदर 86 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है वन ईयर में, थ्री ईयर में 80 परसेंट ऑलमोस्ट, फाइव ईयर में 73 परसेंट एंड टेन ईयर्स में 85 परसेंट। तो मिड कैप में हमें काफी स्ट्रांग यहाँ पे दिख रहा है कि जो लॉन्ग टर्म है और शॉर्ट टर्म है, सारे टाइम पीरियड में जो एक्टिवली मैनेज्ड फंड है ज्यादातर फंड इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहे हैं। देन अगेन अगर हम Small Cap fund की बात कर रहे हैं, ये सबसे जरूरी, क्योंकि सबसे ज्यादा डिफेम करने की कोशिश स्मॉल कैप फंड्स को ही की जाती है। तो पिछले एक साल में 87 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है, तीन सालों में 57 परसेंट, फाइव ईयर्स में 32 परसेंट एंड टेन ईयर्स में 18 परसेंट। फाइव ईयर्स की टाइम पीरियड जहां पे मिड कैप फंड्स ने 73 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस दिखाई, लार्ज कैप फंड्स ने भी 73 परसेंट के अंडर परफॉर्मेंस दिखाई, फ्लेक्सी कैप फंड्स ने 68 परसेंट के अंडर परफॉर्मेंस दिखाई, वहीं पे स्मॉल कैप फंड्स ने सिर्फ और सिर्फ 32 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस दिखाई है। तो अगर पिछले 10 साल का भी, जब से डायरेक्ट फंड्स मार्केट में आए हैं, अगर सिर्फ पिछले 10 साल का भी डेटा उठाते हैं तो स्मॉल कैप फंड्स के अंदर 18 18 परसेंट का अंडर परफॉर्मेंस है, 80 परसेंट से ज्यादा फंड्स ने इंडेक्स को बीट किया है। मिड कैप के अंदर 85 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है तो 15 परसेंट फंड्स ने सिर्फ इंडेक्स को बीट किया है। लार्ज कैप के अंदर 60 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है तो 40 परसेंट फंड्स ने बीट किया है। एंड फ्लेक्सी कैप फंड्स के अंदर 31 परसेंट की अंडर परफॉर्मेंस है तो यहाँ पे 70 परसेंट फंड्स ने इंडेक्स को बीट किया है। तो लॉन्ग टर्म जब हम देखते हैं, जैसे एक साल में हमें सबसे खराब दिखता है कि चलो स्मॉल कैप इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन जब हम 10 साल का टाइम पीरियड उठाते हैं तो हमें दिखता है कि स्मॉल कैप फंड्स ही है जिसमें सबसे ज्यादा चांसेस है इंडेक्स को बीट करने की अच्छे मार्जिन से। तो इसलिए मैं कहता हूं कि जब भी आप डेटा देखते हो, उठाते हो, तो लॉन्ग टर्म का डेटा उठाया करो। अब इस डेटा से हमें क्या सीखने को मिलती है? हमें सीखने को मिलती है कि मिड कैप के अंदर अगर हम इंडेक्स फंड के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो ज्यादा बेहतर है क्योंकि लॉन्ग टर्म में हमने देखा यहाँ पे कि actively managed fund index fund को Beat नहीं कर पा रही। लार्ज कैप फंड में भी 60 परसेंट फंड्स जो है वो Beat नहीं कर पा रही, तो यहाँ पे भी इंडेक्स के अंदर कर देते हैं तो ज्यादा बेहतर है, या फिर एक्टिवली के अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन इंडेक्स के फंड ज्यादा बेहतर। मिड कैप फंड और लार्ज कैप फंड प्रोपल जो ये दो कैटेगरी है वहां पे इंडेक्स ज्यादा बेहतर हमें दिख रहा है लॉन्ग टर्म में एक्टिवली मैनेज फंड के मुकाबले में। लेकिन फ्लेक्सी कैप फंड्स की जो कैटेगरी है और स्मॉल कैप फंड्स की कैटेगरी है वहां पे हमें एक्टिवली मैनेज फंड ज्यादा बेहतर दिख रहे हैं इंडेक्स फंड के मुकाबले में। रीजन सिंपल सा निकल के आ जाता है, क्योंकि स्मॉल कैप फंड्स में भी कोई रेस्ट्रिक्शन वैसा नहीं, ऊपर के बस ढाई सौ स्टॉक छोड़ दो तो नीचे के जितने हजार स्टॉक है वहां पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और फ्लेक्सी कैप में तो स्टार्टिंग से ही जितने हजार स्टॉक से मार्केट के अंदर वहां पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इन फंड्स के अंदर में अपॉर्चुनिटी फंड मैनेजर के पास ज्यादा होती है, फ्रीडम ज्यादा होती है, इस कारण से ये इंडेक्स को आराम से Beat कर पाते हैं। तो उम्मीद है जो कंफ्यूजन था, जो गलत चीजें दिमाग में चल रही थी कि स्मॉल कैप फंड तो एक साल से बिल्कुल एकदम खराब हुआ पड़ा है, खराब नहीं हुआ पड़ा है। दोनों चीजें मैंने क्लियर कर दी कि इंडेक्स को Beat नहीं किया है, फिर भी कैटेगरी एवरेज रिटर्न 52% के पास है, और 10 साल में तो 80% ऑफ द फंड्स ने इंडेक्स को Beat किया है। उम्मीद है क्लियर होगा। कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो कमेंट में पूछ सकते हो, और आप भी ये सारी चीजें सीखना चाहते हो तो फ्री कोर्स है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कमेंट बॉक्स में लिंक है, एस I P hundred code डालो और फुल कोर्स पढ़ो। दो घंटे से ज्यादा का कंटेंट है, स्टडी मटेरियल मिलेगा, सेल्फ एवोल्यूशन टेस्ट भी है, तो आराम से सब कुछ सीख पाओगे।